सबसे पहले ना यह स्टिपर है यह फाइबर है धर्मियान में रखके इसको आपने ऐसे कड़ लेना है अपलाइब देगे यह इतनी अंगल है यह पाउंद नहीं आ रहा है यह ना इससे स्टिपर से आपने छिल देना है उपर वाली तैय उतारने के लिए यह वाली स्कीन जो तीसरे वाला जो है इससे आपने काट नहीं है यह देखें यह फू बहुत उतर रहा है इसके बाद यह उतर गया धिर यह स्वाफ़ लेकर तो स्वाफ से आपने इस वाप डेकर इसको साफ कर दिया चीए यह साफ हो गया यह देखने हैं यह फाइबर ब्लेड पीछ आप है यह कोटिंग नीचे रहागे पीछे क्लीवर लेकर है इसका ब्लेड पीछे है यह अंदर हो गया ऐसे करेंगे अपनी जगा पर उक जाएगा इसके बाद है ऐसे रख देने हैं फाइबर आपने और इसको नीचे कर लेगा यह हाँ चोड़ते हैं यह बिल्कुल फ्री हो जाएगा इसके बाद है इसके बाद है यह फाइबर आपर आम से अपना इसके अंदर रख देंगे तो यह जैसी आन होता है इसको रखना ऐसी है कि इन दोनों के जो है ना दर्मियान में आए ताचनियों ना आगे होना यह इसके दर्म्यान में रखेंगा इन दोनों के दर्मियान है आप को इसको भी उसी तरह फेले मोटी लेयर को उताड़ना है यह उतर गहीं इसके बाद छोटी वाली लेर को उतारना है कीर सद्धना थिंद साफ हो गया उब क्या करना है सिस वै्प से साफ कर लेना इसको एकदम साफ हो गया वसी तरह लेग इसे हो गार आधे कर लेना याने Stef कर देना रो रहा उसके बाद इसको थोड़ा आगे को पकड़ लेगा ऐसे यह फिक्स हो गया अच्छा ऐसे मर्जी हिलेगा कोई मसला नहीं है आपने एक ही हाथ से फिर इसको ऐसे निकल जाएगा इसको इसी तरह यह साइड खोले ऐसे ही साद नहीं जोड़ना तो आप पीछे रखें ऐसे कर द सामने आगे बस अब यह जो है आगे मशीन का कहान है यह देखें यह दोनों फाइब बिल्कुल सही तो रहे हैं जी एक चीज़ मैं आपको बिताता हूं तरह इसको पास पर गड़ लो इसम जाने के लिए यह सैट कर लिया अब यह देखें यह जिस तरह हमने कलीवर काटा थ सीधा 0.3 यानि बहतरी इंद्रीके से गटा है यह वला फाइबर भी उसी तरह गटा है 1.8 पर अब यह दोनों का जो आपस में फासला वह देखने फासला कितना है पीछे पीछे रखना इसको इसको मैं सैट दबाद हो गया है सैट दबाया वह फाइब तक जाएगी ना तो ॢबल प्राल आएगी अब सैट दबा थिया यह मशीन जोड़ी यह फाइबर अब यह फाइबर जोड़ी यह फाइबर जोड़ी यह आपके पास जप्लाइस होगो है सब्सके बाद यह देखे फाइबर यह जूड़ गया है अब इसको जब हमने बाद में हीट करना थैब तो स्लीव इसमें डाल देते हैं कवर इसका ऐसे रखके ये हीट वाले में डाल देते हैं